हेलो एवरीवन, देखिए आज से हम लोग एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं भारतीय अर्थव्यवस्था की, ठीक है। देखिए इस सब्जेक्ट को लेके बहुत से लोगों की डिमांड आ रही थी इस सब्जेक्ट को स्टार्ट किया जाए, तो आज से हम लोग इस सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं इकोनॉमिक्स की। इसमें हम लोग क्या करेंगे कि बेसिक से लेके एडवांस तक पढ़ेंगे, ठीक है। बेसिक के लिए बेस्ट क्या है, एनसीईआरटी। तो एनसीईआरटी हम लोग जो है, जो भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास, इस नाम से जो क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी आती है इकोनॉमिक्स की, इसको आज हम लोग स्टार्ट करेंगे। देखिए इसमें हमारा क्या टारगेट रहेगा, हम लोग इसमें प्री मेंस दोनों को टारगेट करते हुए चलेंगे। साथ ही क्या करेंगे कि हमारा यूपीएससी तो टारगेट है ही, यूपीएससी के साथ ही आपको जितने स्टेट पीसेज है, जहाँ जहाँ इकोनॉमिक्स से संबंधित क्वेश्चन आते हैं वो सब कोशिश की जाएगी कि इसमें कवर किया जाए, या फिर और साथ ही आपको इकोनॉमिक्स पढ़ने का क्या अप्रोच रहेगा, हाँ इकोनॉमिक्स का अप्रोच, साथ ही आपको एक एनसीईआरटी पढ़ने का एक अप्रोच पता चलेगा कि एनसीईआरटी अगर हम पढ़ रहे हैं तो उसको हम मैक्सिमम कैसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए हम लोग अपनी सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। देखिए अब हम लोग क्या शेड्यूल रहेगा कि हम, क्योंकि जो इसका इंडेक्स दिया हुआ विषय सूची, इसी के अनुसार हम लोग लेके चलेंगे अपने शेड्यूल या क्लासेस को, ठीक है। इसमें क्या लगभग चार पार्ट में ये बुक को डिवाइड किया गया। पहले पार्ट में क्या उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 1990 तक की बात की गई, विकास नीतियाँ और उनके अनुभव संबंधित बात की गई। इसमें क्या अध्याय एक में क्या है, स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था, मतलब जिस टाइम भारत आज़ाद हुआ था उस टाइम भारत की इकोनॉमिक कंडीशन क्या थी, पहले चैप्टर में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये सब, ठीक है। इसमें देखिए कि क्या है कि औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत निम्न स्तरीय आर्थिक विकास, उस टाइम जो इसमें पहले हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि भाई जो औपनिवेशिक शासन मतलब ब्रिटिश जो शासन था उस टाइम हमारी इकोनॉमिक्स की कंडीशन क्या थी, क्यों निम्न स्तरीय थी, उसको हम लोग देखते चलेंगे। फिर उसके बाद एक एक सेक्टर उठाएंगे, जैसे एग्रीकल्चर क्षेत्र हो गया, औद्योगिक क्षेत्र हो गया, विदेशी व्यापार हो गया, जनांकीय परिस्थितियाँ क्या थी, व्यावसायिक संरचना क्या थी, आधारित जो बेसिक स्ट्रक्चर क्या थे उस टाइम, ये लोग हम बारी बारी से डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। जब सेकंड आएगा हमारा जो फेज आएगा या सेकंड चैप्टर आएगा, उसमें क्या देखेंगे, भारतीय अर्थव्यवस्था 1950 से लेके 1990 तक, ठीक है। इसमें देखिए इंपॉर्टेंट क्यों है, इसमें आ जाएगी आपकी पंचवर्षीय योजनाएं, उनका जो टारगेट था उस टाइम, फिर हमारे एग्रीकल्चर का क्या डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ, औद्योगिक क्षेत्र, व्यापार, विदेश नीति क्या, विदेश नीति में हमारे क्या चेंजेज आए, क्या बदलाव आए, उसको हम लोग देखेंगे। फिर जब हम लोग सेकंड इसका पार्ट देखेंगे, ठीक है, इस बुक का, इसमें देखेंगे आर्थिक सुधार जो उन्नीस सौ इक्यानवे एल पी जी रिफॉर्म हुए थे उसके बारे में चर्चा की जाएगी। क्यों? क्योंकि देखिए बहुत ही मतलब इंडियन इकोनॉमिक्स कह लीजिए कि बहुत ही मील का पत्थर यहाँ से स्टार्ट हुआ, एक नया चीज़ें स्टार्ट हुई, तो उसको हम लोग ध्यान से और प्री मेंस हर लिहाज से इसको देखने की स्टार्ट करेंगे, ठीक है। जो उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण की पूरा हम लोग इसको एक समझिए समीक्षा करेंगे। समीक्षा क्यों करेंगे कि उसके भाई क्या पॉजिटिव इफेक्ट रहे, क्या निगेटिव इफेक्ट हुआ, सब कुछ इसमें देखा जाएगा, ठीक है।
ये स्टार्ट हुआ। फिर अगली इकाई जो मतलब कि कह सकते हैं अगला पार्ट भारतीय अर्थव्यवस्था की प्रेजेंट टाइम में क्या चुनौतियाँ हैं, ठीक है। इसमें अब यहाँ से थोड़ा सा हम लोग करंट चीज़ें भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, क्या चुनौतियाँ हैं, क्या, ठीक है, प्रॉब्लम आ रही हैं। फिर इसमें निर्धनता आ गया, ठीक है, क्योंकि ये सब निर्धनता, गरीबी हो गई, ये सब हमारे क्या हैं, ये जो है हमारे भारत की अर्थव्यवस्था के प्रॉब्लम है। फिर देखेंगे भारत में मानव पूंजी का निर्माण। मानव पूंजी का निर्माण की भाई जो भाई ह्यूमन मनुष्य क्या है, मनुष्य के द्वारा ही पूंजी एक निर्माण होती है ना, किसी देश की अर्थव्यवस्था किस पे, मनुष्य पे केंद्रित होती है। अगर कि उसका वो कितना नहीं कहते स्किल इंडिया जैसे चल रहा है, तो स्किल की क्यों बात हो रही है, वो सब हम डिस्कस करेंगे। फिर देखिए भारत एक बड़ी जनसंख्या गाँव में रहती है, तो ग्रामीण विकास के बारे में चर्चा की जाएगी कैसे, प्लस प्रेजेंट टाइम में या हमेशा देखिए इन सब मुद्दों से क्या होता है, यहाँ से रोज़गार हो गया, समृद्धि हो, जो समृद्धि होगी, हाँ, इन सबसे देखिए क्वेश्चन हमेशा कुछ ना कुछ क्वेश्चन बनता ही है, चाहे आप स्टेट पीसीएस मेंस लीजिए या फिर यूपीएससी लीजिए, तो इससे क्वेश्चन बनता है, तो हम लोग इसको भी डिस्कस करेंगे, पूरा फ्रेम वाइज आराम से डिस्कस करते चलेंगे, ठीक है। अब देखिए उसके बाद क्या बेसिक स्ट्रक्चर की बात आती है। बेसिक स्ट्रक्चर क्यों इंपॉर्टेंट है, किसी भी अर्थव्यवस्था के विकास के लिए बेसिक स्ट्रक्चर का डेवलपमेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो हम लोग इसको जो है डिस्कस करते चलेंगे आराम से, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर अपना। देखिए उसके पहले एक और जैसे कि पर्यावरण और धारणीय विकास। अब देखिए इकोनॉमिक्स और इन्वायरमेंट, ठीक है, वो बहुत जो है क्या है लिंक जुड़े हुए चीज़ें। अब प्लस उससे जो धारणी मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट की क्या बात है, वो लोग लिंक करके देखेंगे, हाँ। और जैसे कि हमारे से भारत है और जो भाई जैसे इंडिया है, ठीक है, उसके पड़ोसी देश की क्या इकोनॉमिक्स है, क्या उसमें हम लोग कंपैरिजन करेंगे, कि तुलना करेंगे, कि उसको हम लोग देखेंगे आराम से। क्यों? क्योंकि तुलनात्मक क्वेश्चन भी बनते हैं, ठीक है, तो हम लोग वो भी देखेंगे, ठीक है। प्लस जनसंख्या हो गया या फिर GDP की क्या किसमें क्या भागीदारी, वो लोग डिटेल में स्टार्ट करेंगे। चलिए अब सीधे डायरेक्ट अपने चैप्टर पे चलते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि इसमें हम लोग देखिए पहला चैप्टर क्या है, स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था, ठीक है। जिस दिन मतलब भारत आज़ाद हुआ था, ठीक है, 1947 के समय हमारा इकोनॉमिक्स कंडीशन क्या थी, भारतीय अर्थव्यवस्था क्या थी, उसके बारे में हम लोग समझेंगे। तो कह रहा है आप लोग जब इस चैप्टर को पढ़ लेंगे उसमें 1947 के समय भारतीय अर्थव्यवस्था जान पाएंगे क्या थी, और इसके पहले मतलब जितना एक लंबा पीरियड लगभग 200 साल के आसपास जो अंग्रेजों का शासन था, उसमें हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास की इतना निम्न क्यों था, उसमें रुकावटें क्या क्या थी, प्रॉब्लम क्या क्या थी, वो सब इस चैप्टर में ख़त्म होने के बाद ये सब आप लोग की चीज़ें कॉन्सेप्ट जो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए क्या है कि चैप्टर में जो है कि बहुत बार क्या होता है कि आपको सीधे सीधे कुछ जैसे कि स्टेटमेंट होती हैं वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है।
प्लस आपको जैसे कि जो एनसीईआरटी में स्टेटमेंट है ना, जैसे कि यहाँ पे एक लोग को स्टेटमेंट दिए, ब्रिटिश वायसराय आए थे, तो इसमें क्या है कि आप लोग को थोड़ा सा अगर आइडिया रहेगा ना तो आपको ये आंसर राइटिंग में भी हेल्प करेगा कि कहाँ पे क्या प्रयोग करना है। वो लोग आप जब धीरे धीरे हम लोग ख़त्म करेंगे तो वो सब चीज़ें आपको चीज़ें क्लियर होती जाएंगी कि भाई स्टेटमेंट की कहाँ यूज़ करने हैं, प्लस स्टेटमेंट से क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं। देखिए जैसे इन्होंने क्या है कि भारत हमारे साम्राज्य की धुरी है, ठीक है। अब देखिए धुरी क्या होती है कि कोई भी मान लीजिए कि ये सर्कल है, धुरी क्या होती है, सेंटर पॉइंट, मतलब मुख्य जो बिंदु होता है वो है। यदि हमारे साम्राज्य का कोई अन्य राज्य अलग हो जाता है तो हम जीवित रह सकते हैं, यदि हम भारत को खो देते हैं तो हमारे साम्राज्य का सूर्य अस्त हो जाएगा। अब देखिए इनके क्या कहने का मतलब है कि जो India है वो हमारे जितने भी, क्योंकि ब्रिटिश के बहुत से जो है इन्होंने औपनिवेशिक जो है बहुत सारे देश बनाए हुए थे, लेकिन कहें कि और देश हमारे हाथ से भले निकल जाए लेकिन उससे हमें कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा, मतलब हम तब भी सर्वाइव कर जाएंगे। लेकिन अगर India हमारे हाथ से चला गया तो समझ लीजिए कि हमारा साम्राज्य कहते हैं हमारा अस्तित्व खत्म हो जाएगा। क्यों इन्होंने स्टेटमेंट दी? क्योंकि ये जो है भारत को एक बहुत बड़ी मार्केट के रूप में, प्लस कह सकते हैं कि समझिए कच्चे माल के, क्योंकि उस टाइम क्या हो रहा था, ब्रिटेन में औद्योगिक रेवोल्यूशन हो रहा था, औद्योगिक विकास हो रहा था, तो ये यहाँ पे इतना ज़्यादा इनको रेवेन्यू या राजस्व प्राप्त हो रहा था कि इनको लगता था कि अगर भारत ही इनके हाथ से निकल जाएगा तो पूरी इनकी साम्राज्य ही बिखर जाएगा, पूरा डेवलपमेंट ही इनका ख़त्म हो जाएगा। तो ये कहना है कि भारत हमारे साम्राज्य की धुरी है कि इसको तो नहीं छोड़ना है, ठीक है। इनका ये कॉन्सेप्ट था कि अगर ये हाथ से निकल गया तो हमारा सब कुछ अस्तित्व, हमारे विकास, हर चीज़ हमारी बिखर जाएगी, ठीक है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर सीधे। देखिए परिचय, देखिए क्यों अभी हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था में अगर देखिए प्रेजेंट टाइम में कोई चीज़ आप हैं, मान लीजिए कि आप यहाँ पे खड़े हैं, ठीक है। अब प्रेजेंट टाइम में भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में समझने के लिए क्या होगा, आप उसको एनालिसिस करने के लिए भाई प्रेजेंट टाइम में क्या डेवलपमेंट हुए, क्या विकास की रफ्तार है, क्या क्या कमियां चल रही हैं या क्या क्या कमियां थी, तो आपको पहले की चीज़ें पता होनी चाहिए कि भाई अगर आपको पहले चीज़ें पता हैं तभी आप एनालिसिस कर पाएंगे कि प्रेजेंट टाइम में क्या विकास हुआ है, ठीक है। तो इस चैप्टर में क्या जो भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में जानने से पहले बताया गया कि पहले हमारी अर्थव्यवस्था क्या कंडीशन थी ब्रिटिशों के टाइम पे, तो क्योंकि आप अगर इसको समझे रहेंगे तभी आप फिर वर्तमान में क्या क्या डेवलपमेंट विकास स्टार्ट हुए, विकास की क्या रफ्तार है प्रेजेंट टाइम में, जैसे कि आप फिर यहाँ यहीं से लिंक करते हुए एक सीरीज चलेगी, फिर आप अगर आप करंट में आएंगे या प्रेजेंट टाइम में आएंगे तो आपको फिर आपको एक ये फेज एनालिसिस करने का मिल जाएगा ब्रिटिशों वाला, फिर एक ब्रिटिश के बाद वाला एरा मिल जाएगा और प्रेजेंट टाइम, तो तीनों एरा से फिर आप कंपैरिजन करके आंसर राइटिंग हो गया, प्री में यहीं से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो उसको लोग देखेंगे, इसको चलते इस तरह।
देखिए क्या कह रहा है कि भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन का मुख्य उद्देश्य, ठीक है, अब इसको देखिए, जो औपनिवेशिक शासन का मुख्य उद्देश्य भारत में ब्रिटिशों का क्या था, इंग्लैंड में तेजी से विकसित हो रहे औद्योगिक आधार के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था को केवल एक कच्चा माल प्रदायक तक ही सीमित रखना। अब देखिए ये क्या करते थे कि जब ये India में रूल करने आए ना, तो देखिए ये क्या था कि उस टाइम ब्रिटेन में, मान लीजिए इसको इंग्लैंड मान लीजिए, मान लीजिए इंग्लैंड है, तो ये क्या करते थे उस टाइम क्या था, इंग्लैंड में या ब्रिटिश ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति चल रही थी, मतलब यहाँ पे इंडस्ट्री लग रही थी, औद्योगिक उद्योग लग रहे थे, उसमें प्रोडक्शन हो रहा था, निर्माण हो रहा था। तो उनको क्या चाहिए किसी उद्योग के लिए, किसी उद्योग के लिए चाहिए कच्चा माल। तो ये भारत को क्या, कच्चा माल दो चीज़ चाहिए, एक तो कच्चा माल, दूसरा भाई कच्चा माल के थ्रू जब फाइन गुड या कोई वस्तु निर्माण होती है तो उसके लिए एक मार्केट चाहिए, ठीक है। ये क्या करते थे कि भारत से अपने अनुसार यहाँ से कच्चा माल खरीदते थे, कच्चा माल यहाँ से ले जाते थे, अपने इंडस्ट्री में उसको जो अच्छे सामान बनाते थे, गुड्स बना के, और फिर उसके लिए मार्केट के रूप में भारत में फिर वो बेचते थे। सोचिए कि यहीं का कच्चा माल ले गए, अपने यहाँ इंडस्ट्री में डेवलप किए, फिर यहीं पे इन्होंने ये बेचना स्टार्ट किया, तो इनको दोनों मार्केट भारत से मिलना स्टार्ट हो गई, ठीक है। अब ये जो इन्होंने इस कच्चे माल या अपने औद्योगिक विकास के लिए, ठीक है, भारत का कैसे शोषण किया, कैसे उपयोग किया, तो अब हम लोग धीरे धीरे करेंगे कि इनकी क्या क्या पॉलिसी थी अपने फ़ायदे के लिए। तो उसको अब देखिए, अब हम देखते हैं कि भारत की उस टाइम क्या रणनीतियाँ इन्होंने अपनाई थी भारत से शोषण या लूटने के लिए कह सकते हैं। इन्होंने भारत की जो उस टाइम जो पॉलिसी चली आ रही थी, मतलब इकोनॉ अर्थ, क्योंकि अंग्रेज़ों से पहले भी तो India की अर्थव्यवस्था चल रही थी, तो उसमें इन्होंने क्या-क्या बदलाव किए, कैसे इन्होंने चीज़ों को अपने अनुसार मोल्ड कर दिया, तो वो लोग अब धीरे-धीरे देखिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या है कि अंग्रेजी शासन की स्थापना से पूर्व भारत की अपनी एक स्वतंत्र अर्थव्यवस्था थी, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है ना कि हम लोग लाइन टू लाइन पढ़ने से बचेंगे, क्योंकि हम लोग मेन चीज़ें इस मतलब जिस्ट निकालेंगे, हम लोग को कैसे कॉन्सेप्ट क्लियर हो और कैसे लेके चलना है। तो ये कह रहे हैं कि भारत में जो औपनिवेशिक शासन, मतलब अंग्रेजों शासन के पूर्व भी एक स्वतंत्र अर्थव्यवस्था थी। स्वतंत्र अर्थव्यवस्था क्या किस रूप में थी, ये कह रहे हैं कि जैसे कि भाई हमारा मुख्य स्रोत तो कृषि था ही, भाई अर्थव्यवस्था का मुख्य स्रोत जो है या आजीविका का मुख्य स्रोत कृषि तो था ही, लेकिन देश में क्या होता था उस टाइम, फिर भी देश में कह सकते हैं कि उस टाइम जो है ना, देखिए क्या है कि फिर भी देश की अर्थव्यवस्था में विभिन्न प्रकार के विनिर्माण गतिविधियाँ हो रही थी, जैसे सूती रेशमी वस्त्रों का निर्माण हो रहा था, धातु आधारित तथा बहुमूल्य मणि रत्न आदि से जुड़ी शिल्प कलाओं के उत्कृष्ट केंद्र के रूप में भारत। अब जैसे कि धातु कलाएँ हो गया, शिल्प हो गया, मणि रत्न हो गए, ठीक है, जो है इन सब के निर्माण के लिए या इनकी जो डिजाइनों के लिए भारत पूरे वर्ल्ड में फेमस था। अब देखिए आप अगर वहाँ से अगर आप लिंक करना चाहेंगे तो आपने एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ी होगी, ठीक है। एंशिएंट हिस्ट्री में देखेंगे आपको यहाँ से जो है, अब जैसे कि लोथल हो गया, वहाँ पे बहुत सारे उत्कृष्ट जो है मूर्तियाँ मिली हैं, प्लस वो जो हाथी के दांत के स्केल मिले हैं, और प्लस यहाँ से जो आप मिडिल ईस्ट में जो सप्लाई होती थी, ठीक है, ट्रेड होता था, वहाँ भी भारत में निर्मित बहुत सारे मूर्तिकला, मणिरत्न, भारत मणिरत्न वो कहते हैं कि वो कहते हैं कि जैसे कि जवाहरात, इन सबको देता था और ट्रेड करता था। तो मिडिल ईस्ट में भी भारत के उस टाइम निर्मित बहुत सारे मिलते थे। सोचिए कि वो एक परंपरागत जो पूरा जो है हमारा बिजनेस कह सकते हैं, बिजनेस क्या अर्थव्यवस्था जो थी कह सकते हैं, एक हमारी जो परंपरागत अर्थव्यवस्था थी कह सकते हैं ना कि जैसे कि भाई भाई कृषि तो था ही, कृषि के साथ साथ हम लोग बहुत सी चीज़ों को जो साथ में कर रहे थे, वो हमारी एक परंपरागत व्यवस्था चली आ रही थी, ठीक है। और विश्व में मतलब वर्ल्ड में इन सब चीज़ों की बहुत सारी डिमांड थी, ठीक है। अब क्या हुआ उसके बाद जो अच्छी, देखिए अब क्या हुआ, औपनिवेशिक शासकों द्वारा, अब जैसे औपनिवेशिक शासक मतलब कि अब यहाँ से हमेशा ये देखिए ध्यान रखिएगा कि औपनिवेशिक शासक आएगा, औपनिवेशिक शासक मतलब क्या हुआ कि ब्रिटिश, जब ब्रिटिश ब्रिटेन जो है यहाँ पे मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में जब व्यापार करने आए, धीरे धीरे वो रूल करने लगे, तो उन्हीं को औपनिवेशिक शासन कहा जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब जो उनका आय, जो औपनिवेशिक शासक है उनके द्वारा जो आर्थिक नीतियाँ जो डेवलप की गई, आर्थिक नीतियाँ लागू की गई, उसका मूल उद्देश्य भारत की अर्थव्यवस्था का विकास करना नहीं था, बल्कि अपने मूल देश के हितों का संरक्षण और संवर्धन करना था। देखिए क्या होता है कि जब कोई जो है देश जो है, जैसे कि मान लीजिए कि ब्रिटेन ही ले लीजिए, सबसे अच्छा एग्जांपल है, और इंडिया यहाँ पे मान लीजिए, ठीक है, ये भारत है और ये ब्रिटेन है, ठीक है। तो जब कोई देश यहाँ पे आके रूल होता है ना, तो ये औपनिवेशिक देश होता है। इन्होंने आके क्या किया, इंडिया को अपने औपनिवेश बना लिया और ये हो गया औपनिवेशिक देश, ठीक है। तो अब जो भी यहाँ पे शासन कर रहा है उसका मूल उद्देश्य यही होता है कि वो कोई भी मतलब समझिए सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक जो भी निर्णय या डिसीजन या पॉलिसी बनाएगा, जो भी डेवलपमेंट करेगा, उसका मूल उद्देश्य यही होता है कि अपने मूल देश या अपने मूल देश को जो है उसको कैसे फ़ायदा पहुंचाया जाए। तो वही पॉलिसी इन्होंने भारत में भी लागू की थी, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि भारत इंग्लैंड को कच्चे माल की पूर्ति करने वाला, अभी जो हम लोगों ने ऊपर डिस्कस किया, तथा वहाँ के बने तैयार माल का आयातक देश बनकर रह गया। बस इन्होंने अपने अनुसार भारत की अर्थव्यवस्था को इस रूप में ढाल दिया। और उस टाइम राष्ट्रीय आय क्या चल रही है या प्रति व्यक्ति आय क्या है, इससे संबंधित कोई भी चर्चा नहीं होती थी, या कोई भी आकलन करने का इनका कोई प्रयास भी नहीं था कि ब्रिटिशों की भाई यहाँ के बारे में देखा जाए कि GDP क्या चल रही है, प्रति व्यक्ति लोगों की क्या डेवलपमेंट हो रहा है, इन सबसे नहीं। बस इनका जो है मूल उद्देश्य क्या था, अपने देश को फ़ायदा पहुंचाना। हाँ, लेकिन ये कि उस टाइम में कुछ जैसे आप सोच सकते हैं कि आप इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखिएगा कि उस टाइम कुछ लोग इकोनॉमिक्स से संबंधित या भारतीय अर्थव्यवस्था का अध्ययन करने की अपने तरफ से मतलब व्यक्तिगत प्रयास करना स्टार्ट कर रहे थे, ठीक है। उसमें जो नाम है आपको याद रखना क्यों, क्योंकि उससे इससे देखिए क्वेश्चन प्री में नाम मैच द फॉलोइंग में आए हुए हैं, ठीक है। पूछ लिए जाते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित कौन-कौन से थे, तो इसमें कुछ लोग आप नाम याद रखेंगे, जैसे दादा भाई नौरोजी सबसे फेमस, सबसे बार क्वेश्चन पूछा गया तो याद रखना दादा भाई नौरोजी थे, ठीक है। जैसे विलियम डिग्गी, विलियम डिग्बी थे, सी आर देसाई थे, ठीक है। औपनिवेशिक काल के दौरान डॉक्टर राव द्वारा लगाए गए अनुमान बहुत महत्वपूर्ण। देखिए क्या होता था कि उस टाइम भारत के पे जो भारतीय लोग अध्ययन कर रहे थे अर्थव्यवस्था, उनके पास तो उतना संसाधन नहीं था ना, उतना रिसोर्सेज तो थे नहीं कि वो एग्जैक्ट अनुमान ले लगा पाए। लेकिन उसमें भी जो डॉक्टर राव थे उनके द्वारा जो अनुमान लगाया गया वो काफ़ी हद तक सटीक माने जाते हैं उनके अनुमान, ठीक है। अब उन्होंने भाई उस टाइम क्या लगभग दो परसेंट से कम हमारी वार्षिक वृद्धि दर चल रही थी और प्रति व्यक्ति जो उत्पादन वृद्धि थी वो तो आधा परसेंट से भी कम थी, ठीक है। तो ये उस टाइम लगभग समझ लीजिए कि ये भारत की अर्थव्यवस्था की ये हालत थी, ये हालत थी। अब देखिए क्या है कि यहाँ पे एक और था कि बंगाल का सूती उद्योग। देखिए उस टाइम अंग्रेजों के टाइम पे क्या था कि भारत में सूती वस्त्र उद्योग काफ़ी फेमस थे, जैसे कि बंगाल का सूती वस्त्र उद्योग। इसमें क्या था, आप देखेंगे आज भी ये हमें बंगाल और विशेषकर जैसे उस टाइम तो क्या बांग्लादेश जो था वो भी इंडिया का पार्ट था, तो उस टाइम जो ढाका, विशेषकर देखिए बंगाल में विशेषकर जो ढाका वाला क्षेत्र आज भी यहाँ ये टेक्सटाइल के लिए काफ़ी फेमस है। और यहाँ से जो, जो सूती या कह सकते हैं कि जो सूती, अ, अ, कपड़े बनते थे वो उनको इतना वो मतलब सॉफ्ट, इतना मुलायम होते थे कि उनको शाही परिवार के लोग कहते थे, ये शाही मलमल इसको बोलते थे। इतना ये सॉफ्ट, इतना फेमस था कि शाही लोगों में, शाही मतलब ब्रिटेन में भी बहुत से जो बहुत ही शाही लोग होते थे इसको पहनते थे। तो जो ये मलमल उद्योग था ये काफ़ी ऐसा फेमस था, लेकिन धीरे धीरे ब्रिटिशों ने यहाँ की इकोनॉमिक्स कंडीशन, यहाँ की चीज़ों को अपने अनुसार बदलना या मोल्ड करना स्टार्ट कर दिया। अब हम लोग क्या करेंगे कि अगले, अ, मतलब कह सकते हैं अगले लेक्चर में, ठीक है, छोटा-छोटा हम लोग स्टार्ट करते हैं, धीरे-धीरे चलेंगे। अगले लेक्चर में क्या करेंगे हम लोग फिर एक-एक सेक्टर उठाएंगे इसमें। जैसे एक, अ, अंग्रेजों के टाइम इन्होंने जो हमारी अर्थव्यवस्था थी, कृषि से संबंधित अर्थव्यवस्था, उन्होंने क्या थी और उन्होंने क्या परिवर्तन करते करते क्या किया, ठीक है। प्लस उसमें, अ, आप देखेंगे इंडस्ट्री में, सेवा क्षेत्र में, तो हम लोग इसको देखते चलेंगे, एक एक सेक्टर उठाएंगे और उसको फिनिश करते चलेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तो तब तक के लिए धन्यवाद।